Hi viewers, welcome back to AccountingPro. उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। इस वीडियो के अंदर जो आप टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्मॉल जो बिजनेसमैन हैं उनके लिए, और वो नए स्टूडेंट्स जिन्होंने अभी अभी accounting की तालीम स्टार्ट की है और अभी बेसिक कॉन्सेप्ट्स अपने क्लियर कर रहे हैं accounting के लिए, उनके लिए ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज का जो टॉपिक इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है Fixed Assets, यानी कि What is a Fixed Asset. तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, और टॉपिक है हमारा What is a Fixed Asset. बहुत सारे ऐसे स्मॉल बिजनेसमैन होते हैं जो सिर्फ अपने कारोबार की वर्थ को इस तरह कैलकुलेट करते हैं कि जैसे जो इनकम वो अर्न कर रहे हैं वही उनके कारोबार की वर्थ है, यानी कि जितना उनको आमदन हो रही है अपने कारोबार से, जितना उनको इनकम हासिल हो रही है, वो लोगों को बताते हैं कि देखो मैं अपने कारोबार से इतना पैसा कमा लेता हूं, तो ये देखो मेरे बिजनेस की वर्थ इतनी है। लेकिन बहुत कम ऐसे लोग हैं जिनको इस बात की अहमियत का, इंपॉर्टेंस का अंदाज़ा होता है कि Fixed Assets उनके बिजनेस की वर्थ को कैलकुलेट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप किसी शॉप के अंदर हैं, ऑफिस के अंदर हैं, ऑर्गेनाइजेशन या किसी कंपनी के साथ आप काम कर रहे हैं, तो क्या उस जगह पर Fixed Assets मौजूद हैं? जी हाँ, बिल्कुल Fixed Assets आपके बिजनेस के साथ लाजमी लिंक होंगे, मौजूद होंगे। अब अगर आप एक स्मॉल बिजनेस ओनर हैं, किसी शॉप में बैठकर आप काम कर रहे हैं, ऑफिस में काम कर रहे हैं, किसी ऑफिस के अंदर आप एम्प्लॉई हैं या आपका अपना ऑफिस है, तो फिर ये बिल्कुल इम्पॉसिबल सी बात होगी कि आप Fixed Asset को इस्तेमाल ना कर रहे हों। अब जो वर्ड है Fixed Asset, ये किस बात को इंडिकेट करता है? ये इस बात को इंडिकेट करता है कि जो आपके पास एसेट है ये फौरन से कंज्यूम नहीं होने वाला या बिकने नहीं वाला, जो आपका करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, करंट जो फाइनेंशियल पीरियड accounting ईयर चल रहा है उसके अंदर। अब accounting की टर्म में अगर हम बात करें जो Fixed Asset है वो क्या कहता है? Fixed Asset जो है वो उस एसेट या प्रॉपर्टी को रेफर करता है जो आसानी से कैश में कन्वर्ट ना हो सके। यानी कि क्या मतलब इसका कि आप उसको अभी जल्दी से बेचने के हक में नहीं है, उसे बेचना नहीं चाह रहे, बल्कि आप उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, और अगर आपने उसको कैश में कन्वर्ट करना है तो उसे बेचने में उसको टाइम लगेगा। अब जो Fixed Asset हैं उनको प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट के नाम से भी पहचाना जाता है, और Fixed Assets को जो है ऑर्गेनाइजेशंस ओन करती हैं, इस्तेमाल करती हैं किस पर्पस के लिए? ताकि उन्हें इस्तेमाल करके इनकम जनरेट की जा सके। अब वो कौन से Fixed Assets हैं जिनको हम कहते हैं कि इस्तेमाल करके रेवेन्यू जनरेट किया जा सकता है? तो एग्जाम्पल्स की तरफ चलते हैं हम। तो सबसे पहले जो हमारे पास एग्जाम्पल आती है वो आती है फर्नीचर, फिक्सचर्स एंड फिटिंग्स। अब ये सबसे बेसिक चीज़ है Fixed Asset की कि अगर आप किसी शॉप के अंदर हैं, किसी ऑफिस के अंदर हैं, किसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं, तो अगर वहाँ पे फर्नीचर नहीं होगा, आपके पास बैठने की जगह नहीं है, आपके पास टेबल नहीं है, तो फिर तो आप ऑफिस के अंदर काम नहीं कर सकते। यानी कि आपका जो फर्नीचर है उसका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है आपके ऑफिस के ऑपरेशन को रन करने के लिए। इसी तरह आपकी फिक्सचर्स एंड फिटिंग्स हैं। फिक्सचर्स क्या है कि आपने ऑफिस के अंदर जो है वो पार्टीशंस की हुई हैं, आपके पास बुक रैक्स हैं, आपके पास ड्रॉर्स हैं। इसी तरह एक शॉपकीपर है, शॉपकीपर्स के पास जो दीवार के अंदर उसने फिटिंग्स करवाई हुई हैं जिसके अंदर उसने अपना सामान रख के डिस्प्ले किए हुआ है, या किसी ब्रांड पे आप जाएं तो ब्रांड में रैकिंग हुई हुई होती है, तो वो आपके फिक्सचर्स एंड फिटिंग्स के अंदर आते हैं। तो ये बात तो बड़ी क्लियर हो गई कि फर्नीचर, फिक्सचर एंड फिटिंग्स जो है ये बड़ा की रोल प्ले करता है आपका ऑफिस को, आपके बिजनेस ऑपरेशन को रन करने के लिए। और अगर आपके पास फर्नीचर नहीं होगा, ऑफिस के जो फिक्सचर या फिटिंग्स इनमें से कोई चीज़ नहीं होंगी, तो फिर ऑफिस के अंदर आप बैठ के काम नहीं कर सकते। आप खड़े होकर तो काम नहीं करेंगे, आपके पास फर्नीचर होगा, आपके पास गेस्ट आने हैं, आपके पास क्लाइंट्स आने हैं, कस्टमर्स आने हैं, तो उस फर्नीचर के ऊपर बैठेंगे, इस्तेमाल करेंगे और आप अपना बिजनेस जो है वो कारोबार कर सकेंगे। सेकंड जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपके ऑफिस इक्विपमेंट। ऑफिस इक्विपमेंट क्या है जी? आप एक वेल एस्टेब्लिश्ड जो आपका ऑफिस है उसके अंदर आप हैं, आप वहाँ पे एसी जो है एयर कंडीशनर वो आपका ऑफिस इक्विपमेंट है, आपका जो फोटो कॉपियर वहाँ पे अगर पड़ा है वो ऑफिस इक्विपमेंट है, पेपर श्रेडर है जो पेपर आप वेस्ट पेपर को श्रेड कर देता है वो है, वाटर डिस्पेंसर है इवन के आपके पास पानी पीने की जो वहाँ पे मशीन लगी है वाटर डिस्पेंसर वो आपका इक्विपमेंट है। ऑफिस के अंदर आपके टेलीविजन हैं, एलईडीज हैं, एलसीडीज लगी हैं, वो आपका Fixed Asset है। इसके अलावा आपके ऑफिस में टेलीफोन सेट्स हैं, टेलीफोन एक्सचेंज जो लगी है वो आपका Fixed Asset है, सर्विलेंस सिस्टम, सिक्योरिटी कैमरास लगे हैं, जनरेटर्स और इसी तरह वो तमाम इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स जो इस कैटेगरी के अंदर फॉल करते हैं वो आपके Fixed Asset हैं। तो ये बात भी बड़ी क्लियर हो गई कि अपने ऑफिस के ऑपरेशंस के अंदर इनका भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है अपने ऑफिस को रन करने का, ऑपरेशंस को रन करने का। आपका अच्छा ऑफिस होगा, एसी है, आपके पास फैसिलिटीज है, आपका कस्टमर आएगा, आपका क्लाइंट आएगा, वो फैसिलिटेट होगा, आप लोग खुद भी उस जो है एसेट से फैसिलिटेट हो रहे हैं, वो यूज़ के अंदर आ रहा है। तीसरी जो कैटेगरी जो आम है तमाम जगहों पे आजकल टेक्नोलॉजी का दौर है, तो कंप्यूटर्स हैं आपके, लैपटॉप्स हैं, प्रिंटर्स हैं और इसी से रिलेटेड जो उनकी एक्सेसरीज हैं सारी, वो सारी की सारी Fixed Asset हैं। तो आजकल के दौर में ये बड़ा इम्पॉसिबल सा फील होता है कि अगर आपके पास ऑफिस में कंप्यूटर नहीं है तो अपने बिजनेस के ऑपरेशंस आप चला नहीं सकते। तकरीबन आपके हर ऑफिस के अंदर अब ये एक कंप्यूटर एक ज़रूरी चीज़ बन गई है और इसके बगैर आप अपने ऑफिस का डाटा अपना मेंटेन नहीं कर सकते। मैनुअल करेंगे आ, लेकिन आपको किसी ना किसी तरीके से ईमेल्स के साथ, इंटरनेट के साथ कनेक्ट रहना है, तो फिर आपके कंप्यूटर्स, लैपटॉप्स, प्रिंटर्स, इनवॉइस वगैरह प्रिंट करके कस्टमर्स को दे रहे हैं, परचेज ऑर्डर्स आ रहे हैं, सेल्स ऑर्डर्स हैं, तो ये सब चीज़ें जो हैं आपको कंप्यूटर और आईटी के इक्विपमेंट से यूज़ हो रही हैं। तो फिर ये बात आपकी यहाँ पे क्लियर हो गई कि कंप्यूटर्स और आपके लैपटॉप्स, ये जो आईटी इक्विपमेंट है, ये आपका बड़ा की रोल प्ले करता है Fixed Asset आपके ऑफिस के ऑपरेशंस को रन करने के लिए और आपको रेवेन्यू अर्न करके देने के लिए। फिर जो अगली नॉन कैटेगरी हम डिस्कस करेंगे वो आपकी लैंड एंड बिल्डिंग्स हैं। कुछ इदारे ऐसे हैं, कंपनीज ऐसे होते हैं, ओनर्स ऐसे होते हैं जो अपनी लैंड को ओन करते हैं, बिल्डिंग को ओन करते हैं, यानी कि उनकी अपनी ऑफिस की बिल्डिंग होती है, मालिक होते हैं वो खुद, या वो किसी ज़मीन के मालिक होते हैं और उसको वो इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये भी आपकी Fixed Asset की कैटेगरी है कि आप अपने ऑफिस को खुद यूज़ कर रहे हैं, अपनी बिल्डिंग को यूज़ कर रहे हैं कमर्शियल पर्पज़ के लिए और आपको रेंट नहीं पे करना पड़ रहा, तो यकीनी तौर पर वो आपका Fixed Asset हो गया। फिर थोड़ी सी बड़ी कैटेगरी की तरफ और चले जाते हैं तो बड़ी कैटेगरी के अंदर आपका प्लांट एंड मशीनरी है, यानी कि आपके पास एक बड़ा सा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगा है, एक प्लांट लगा है, हर तरह का प्लांट हो सकता है, आपका फूड प्लांट हो सकता है, गाड़ियों का प्लांट हो सकता है, किसी भी चीज़ की मैन्युफैक्चरिंग जहाँ पे आप कर रहे हैं, तो वो जो मशीनरी जहाँ पे पूरी इंस्टॉल्ड है, पूरा जो प्लांट इंस्टॉल हुआ हुआ है, वो आपका Fixed Asset होगा। तो इसके बाद जो एक और चीज़ हम कैटेगरी इसके अंदर फॉल करेंगे वो हमारी गाड़ियां हैं, मोटर व्हीकल्स हैं, जो कंपनी यूज़ कर रही है अपने ऑफिस के स्टाफ के पिक एंड ड्रॉप के लिए यूज़ हो रही है, कंपनी के ओनर्स के पास गाड़ियां हैं, स्टाफ को गाड़ियां दी हुई हैं जो कि कंपनी के नाम पर हैं। इसी तरह कंपनी के डिलीवरी वैन्स हैं, अगर हम थोड़ा सा बड़े लेवल पे बात करें तो ये सारी की सारी आपकी Fixed Asset के अंदर शुमार होंगी। तो ये बात तो क्लियर होगी कि जो मेजर कैटेगरीज हैं Fixed Assets की, कि इनके बगैर आप अपने ऑफिस के ऑपरेशंस को रन नहीं कर सकते। तो एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट आपका प्ले करते हैं Fixed Assets आपकी कंपनी की वर्थ कैलकुलेट करने के लिए और आपकी कंपनी के ऑपरेशंस को रन करने के लिए। अब जो Fixed Assets हैं इनको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर जो है हम कहाँ पे दिखाते हैं, तो ये Fixed Asset आपके बैलेंस शीट का पार्ट होते हैं और बैलेंस शीट के अंदर हम इसको as a non current assets भी दिखा सकते हैं और इनको हम प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट की शक्ल में भी दिखा सकते हैं। तो Fixed Asset को non current asset, fixed asset, property plant equipment तीनों तरह से बैलेंस शीट के अंदर दिखाया जा सकता है। अब थोड़ा सा अगर मजीद हम डिटेल में जाएँ तो Fixed Assets की आगे जो मैंने एग्जाम्पल दी और उनकी आगे फर्दर टाइप्स भी होती हैं कि जो Fixed Assets हैं वो कितने टाइप्स के हो सकते हैं। तो Fixed Assets जो हैं वो दो तरह के होते हैं, एक आपका टेंजिबल एसेट और दूसरा आपका इनटेंजिबल एसेट्स। अब इनको देखते हैं कि टेंजिबल एसेट्स आपके क्या हैं और इनटेंजिबल एसेट्स क्या हैं। टेंजिबल एसेट्स आपके वो एसेट्स हैं जिनकी फिजिकल एग्जिस्टेंस है, यानी कि आप उनको टच कर सकते हैं, उनको यूज कर सकते हैं फिजिकली। तो इसमें एग्जांपल के तौर पर आपके लैंड है, बिल्डिंग है, इक्विपमेंट्स हैं, व्हीकल्स हैं, फर्नीचर एंड फिक्सचर्स हैं, ये सब चीज़ें आपके टेंजिबल एसेट्स के अंदर आएंगी। दूसरी जो कैटेगरी है वो आपकी है इनटेंजिबल एसेट्स। जी, इनटेंजिबल एसेट्स क्या हैं? वो वाले एसेट्स जिनकी फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है। फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं का मुराद कि हैं तो वो आपके एसेट्स, लेकिन आप उनको टच नहीं कर सकते, आप उनको फील नहीं कर सकते, आ, उनको आपने यूज लेकिन करना है। तो उसमें कैटेगरी में क्या क्या आपके आ जाते हैं, उसमें आपकी कंपनी की गुडविल आ सकती है, जो कंपनी की शोहरत है, गुडविल कैलकुलेट करने का एक तरीका होता है, वो एक अलग टॉपिक है डिटेल में। इसी तरह कंपनी ने कुछ लाइसेंसेज अगर लिए हुए हैं, जिसको लाइसेंस को लेके वो यूज़ कर रही है, अपने बिजनेस ऑपरेट कर रही है, उसकी एक अपनी वैल्यू है, लाइसेंस की वर्थ है, यूज़ कर रही है। इसी तरह फिर जो है वो ट्रेड मार्क्स, यानी कि आपने कंपनी का लोगो जो है वो आपने रजिस्टर करवाया हुआ है, उसकी एक अपनी वैल्यू है, ट्रेडमार्क है वो आपका। अ, फिर आपके कॉपीराइट्स हैं, कॉपीराइट्स क्या हैं, आपका कोई अ, फिल्म का स्क्रिप्ट हो गया, ड्रामा का स्क्रिप्ट हो गया, या आपकी प्रोडक्ट के कॉपीराइट्स हैं कि आपकी प्रोडक्ट की कोई कॉपी नहीं कर सकता, तो ये आपका इंटेंजिबल एसेट है। इसी तरह आपके पेटेंट्स आपने रजिस्टर करवाए हुए हैं, सॉफ्टवेयर के लाइसेंसेज आपके पास, आपने accounting सॉफ्टवेयर ख़रीदा हुआ है, उसकी वैल्यू है, आपके ऑफिस में एक ईआरपी सिस्टम चल रहा है, ओरेकल चल रहा है, सैप चल रहा है, तो उसको आपने फ्री में तो नहीं लगवाया, उसके एक पैसे दिए हैं आपने यूज़ करने के, तो वो जो लाइसेंस आपने परचेज़ किए हुए हैं वो आपके इनटेंजिबल एसेट्स हैं। तो एसेट्स आपके दो तरह के हो गए, एक आपका टेंजिबल एसेट हो गया और दूसरा आपका इनटेंजिबल एसेट हो गया। अब जो इसकी अगली जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपकी जो एसेट है, यानी कि जो आप एसेट एक यूज़ कर रहे हैं, हर एसेट की एक अपनी इकोनॉमिक लाइफ होती है, आ, उसको इस्तेमाल करने की एक अपनी लाइफ होती है। एक एसेट होता है उसकी एक अपनी यूजेज करने की एक लाइफ होती है, उसके बाद वो एसेट एक्सपायर हो जाता है, वो यूज़ के काबिल नहीं रहता। तो accounting के अंदर क्या होता क्या है कि उस किसी भी एसेट को आप उसकी एक लाइफ बता देते हैं। तो Fixed Asset जो परचेज करने का जो मकसद होता है वो इस इंटेंशन से परचेज किया जा रहा होता है कि इसको हमने लॉन्ग टर्म जो है वो यूज़ करना है, मल्टीपल ईयर्स तक इसको हमने यूज़ करते रहना है। तो उसके बाद जो Fixed Asset होता है उसकी एक अपनी यूजफुल लाइफ होती है। अब यूजफुल लाइफ क्या है कि वो एक पीरियड ऑफ टाइम होता है, टोटल अमाउंट उसकी ऑफ एक्टिविटी होती है जो आप बिजनेस के अंदर उसको यूटिलाइज कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी कि फर्नीचर एंड फिक्चर है, कंप्यूटर्स हैं, ये आपके ऑफिस के अंदर यूज हो रहे हैं, आपके ये चीज़ें यूज हो रही हैं। और जाहिर सी बात है वो जब एक चीज़ यूज होती है तो वक्त आने के साथ साथ उसकी जो इकोनॉमिक वैल्यू है या उसकी इकोनॉमिक लाइफ है वो उसकी ख़त्म हो जानी है। उसके बाद ये जो Fixed Asset की लाइफ है ये वो टाइम है जो बिजनेस जो है वो यूज कर रहा है उस एसेट को अपने रेवेन्यूज को अर्न करने के लिए। रेवेन्यूज को अर्न करने के साथ क्यों लिंक किया गया? जाहिर सी बात है आप ऑफिस में बैठे हैं, ऑफिस में बैठ के उन एसेट्स को यूज कर रहे हैं और उन एसेट्स को यूज करने की वजह से जो आपके बिजनेस के ऑपरेशन रन हो रहे हैं उसके बदले में ही आपको रेवेन्यू अर्न हो रहा है। तो ये एसेट आपका सर्विस के अंदर है, आप एसेट इसको यूज कर रहे हैं और इसकी वजह से आपका Fixed Asset इकोनॉमिक अपनी जो है वो लाइफ के अंदर यूज हो रहा है। अब अ, अगली जो चीज है वो क्या है, वो उसका इकोनॉमिक बेनिफिट है, economic benefit of fixed asset, यानी कि जो एसेट को यूज करने से आपको क्या बेनिफिट हासिल हो रहा है, आपने कौन सा बेनिफिट हासिल किया और उसको बेनिफिट को कैलकुलेट करने का तरीकाकार क्या है। अब जो Fixed Asset है ये हमने डिस्कस कर लिया कि उसकी एक कॉस्ट होती है। जाहिर सी बात है आज आपने एक Fixed Asset परचेज किया, उसकी एक कॉस्ट है, वो आपने उसको एक पैसे देकर परचेज किया है। उसके बाद Fixed Asset हम इस नीयत से नहीं लेते कि हमने उसको लिया और उसको बेच दिया है, बल्कि हम उसको इस्तेमाल करने की नीयत से ले रहे हैं और उसको हमने कई सालों तक इस्तेमाल करना है। तो दो चीज़ें होगी, एक उसकी सिग्निफिकेंट कॉस्ट है और एक उसकी यूजफुल लाइफ है। उसके बाद अब क्या होता है कि जो बिजनेस है वो उस Fixed Asset को यूज कर रहा है और उसको यूज करने के साथ साथ फिर क्या करता है बिजनेस के उसका जो इकोनॉमिक बेनिफिट है वो आहिस्ता आहिस्ता करके अपने प्रॉफिट एंड लॉस को वो शिफ्ट करता हुआ जाता है। यानी कि जो उसकी जो कॉस्ट थी टोटल, आज आपने अगर एक लाख रुपए का जो एसेट खरीदा है तो उसको फौरन आप उसको अपने प्रॉफिट एंड लॉस में एक्सपेंस आउट नहीं कर देंगे, बल्कि उसको आहिस्ता आहिस्ता एक्सपेंस आउट करेंगे उसकी यूजफुल लाइफ के साथ। यानी कि वो जैसे जैसे यूज हो रहा है वैसे वैसे आप उसको प्रॉफिट एंड लॉस में एक्सपेंस आउट करते जाएंगे एक जो है वो एक सिस्टम के थ्रू, और इसका जो हम यूजेज का जो बेनिफिट ले रहे हैं उसको हम बेनिफिट को ट्रांसफर करते हुए जाएंगे अपने प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। अब जो ये मेथड जो होता है एलोकेट करने का इकोनॉमिक बेनिफिट, यानी कि हम आहिस्ता आहिस्ता जो एलोकेट कर रहे हैं कॉस्ट को प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर, इस मेथड को कहते हैं Depreciation. क्या कहते हैं जी इस मेथड को? इस मेथड को कहते हैं Depreciation. अब थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं कि Depreciation होती क्या है और Depreciation का मकसद क्या है। Depreciation जो है Accounting Terms के अंदर एक डिफाइंड तरीकाकार है, एक प्रॉपर एक सिस्टमेटिक तरीकाकार है जो आपके एसेट की कॉस्ट को, यानी कि कॉस्ट ऑफ जो टेंजिबल एसेट है उसको इसकी यूजफुल लाइफ के हिसाब से इकोनॉमिक बेनिफिट ट्रांसफर करवा रहा होता है प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर। अब जो Depreciation है इसकी नेचर होती है एक्सपेंस, यानी कि आपने इसको एक्सपेंस करना है और कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस में शो करना है, और दूसरी तरफ जो इसका इंपैक्ट है वो आपकी बैलेंस शीट का इंपैक्ट है, उसको कहते हैं एक्यूमुलेटेड Depreciation, यानी कि वो अपने एसेट के अंदर से वो माइनस हो रही है और बैलेंस शीट में एसेट को कम करती हुई आ रही है। अब Depreciation को जो रिकॉर्ड करने के जो सिस्टमेटिक तरीके से काफी सारे मेथड्स मौजूद हैं, और उस वक्त तक Depreciation जो है वो रिकॉर्ड की जाती है कंपनीज के अंदर जब तक जो एसेट की वैल्यू है वो जीरो ना हो जाए या फिर इतनी नीचे ना आ जाए कि बस उसको अब अब नेग्लेक्ट कर लिया जाए, यानी कि अब उसको किसी कैटेगरी में वो एसेट आ नहीं रहा, उसको कोई वैल्यू उसकी नहीं बची। दुनिया जहान में अब जो Depreciation रिकॉर्ड करने के काफ़ी सारे मेथड्स मौजूद हैं, और जो चंद पॉपुलर मेथड हैं उसमें स्ट्रेट लाइन मेथड है, reducing balance reducing balance method है, sum of the years digit method है, डबल डिक्लाइनिंग बैलेंस मेथड है और यूनिट ऑफ प्रोडक्शन मेथड है। अब इन सब मेथड्स के अंदर जो सबसे ज़्यादा जो यूज़ होने वाला मेथड है और सबसे जो आसान मेथड है वो आपका स्ट्रेट लाइन Depreciation मेथड है, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अब एग्जाम्पल भी ले लेते हैं कि स्ट्रेट लाइन जो Depreciation मेथड है वो काम किस तरीके से करता है। स्ट्रेट लाइन जो Depreciation मेथड है वो इस तरीके से काम करता है कि आज की तारीख में आपने एक एसेट खरीदा है, उसकी वैल्यू है एक लाख रुपए, और हमने ये डिसाइड कर लिया कंपनी लेवल पे कि इसकी यूजफुल जो लाइफ होगी वो पाँच साल होगी, यानी कि इसके पाँच साल तक हम इसको इस्तेमाल कर सकेंगे। तो स्ट्रेट लाइन जो Depreciation मेथड है वो ये कहता है कि ये जो मशीन या हमने जो एसेट खरीदा है ये पाँच साल तक यूज में है, तो फिर हमने कौन से फैक्टर्स जो है सबसे पहले समराइज करने हैं। नंबर एक, कॉस्ट ऑफ द एसेट, यानी कि एसेट की कॉस्ट कितनी है। Number two, useful life of the asset, asset की लाइफ कितनी है। अब एसेट की कॉस्ट पाँच, एक लाख रुपए है और एसेट की जो लाइफ है वो पाँच साल है। तो अब हम क्या करेंगे कि यूजफुल जो उसकी लाइफ है उसको डिवाइड कर देंगे हम किस पे, जो उसकी कॉस्ट है। ठीक है जी। अब एक लाख रुपए की कॉस्ट है, उसको हमने पांच साल से डिवाइड किया तो हमारा twenty thousand rupees per year depreciation amount निकल आया। यानी कि अब हम क्या करेंगे कि हर साल बीस बीस हजार रुपए के हिसाब से इकोनॉमिक बेनिफिट ट्रांसफर करते हुए जाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर।
Depreciation का मेथड यूज़ करके। राइट साइड पे देखें, अगर आपको टेबल भी नजर आ रहा होगा कि ईयर वन में एक लाख रुपए हमारे एसेट की कॉस्ट थी, पहले साल उसको डेप्रिसिएट किया तो अस्सी हजार रुपए बच गए, दूसरे साल फिर बीस हजार रुपए का उसको डेप्रिसिएट किया तो साठ हजार रुपए वैल्यू बच गई, तीसरे साल फिर डेप्रिसिएट किया तो चालीस हजार वैल्यू बच गई और चौथे साल फिर डेप्रिसिएट किया तो बीस हजार वैल्यू बच गई और आखिरी साल जब हमने उसको फाइनली डेप्रिसिएट किया उसके पांचवें साल में तो उसकी वैल्यू हो गई जीरो। तो इस तरह आपका पूरा एसेट जो है वो उसकी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर, accounting के अंदर जो उसकी वैल्यू थी वो हो गई है जीरो। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये पैदा होता है कि आपके एसेट की जो वैल्यू है वो तो हो गई है जीरो। अब जो एसेट है फिजिकली वहां पर मौजूद है, लेकिन accounting में यानी कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर उसकी वैल्यू जीरो हो गई है। तो अब ऐसे एसेट का क्या किया जाए जिसकी बुक वैल्यू यानी कि accounting के अंदर जो उसकी वैल्यू थी वो जीरो हो गई है, लेकिन वो फिजिकली तो वहां पे एग्जिस्ट कर रहा है। तो ऐसे केस में होता क्या है कि एसेट को डिस्पोज कर दिया जाता है। अब जो कंपनी के अंदर जो एसेट्स होते हैं, जो कंपनी के नाम पे जो एसेट्स होते हैं, इनको डिस्पोज करने का एक प्रॉपर तरीकाकार है। यानी कि जब आपका Fixed Asset उसकी यूजफुल लाइफ पे एंड हो जाता है और उसका जो आपका इकोनॉमिक बेनिफिट है कंपनी पूरा रिसीव कर लेती है, प्रॉफिट एंड लॉस का इकोनॉमिक बेनिफिट पूरा चार्ज हो जाता है, तो फिर एसेट को या तो सेल ऑफ कर दिया जाता है, स्क्रैप कर दिया जाता है। अब जो एसेट को जब सेल किया जाता है तो बिल्कुल उसी तरह इसकी सेल ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड की जाती है जिस तरह आप नॉर्मल कोई चीज़ किसी कस्टमर को बेचते हैं, तो यकीनी तौर पर उस एसेट को भी बिल्कुल इसी तरह एक आम कस्टमर को बेचा जाता है। अब जब आप एसेट को बेचते हैं तो उसके अंदर एक सेल ट्रांजैक्शन इन्वॉल्व होती है, यानी कि आपका एसेट जो है वो आप किसी कस्टमर को बेच रहे हैं और उसके बाद उसके बदले में आप उससे कैश रिसीव कर रहे हैं। अब जब आप एसेट को डिस्पोज करते हैं तो उस सूरत में क्या होता है, उस सूरत में आपका जो Fixed Asset अकाउंट है उसमें से आप अपने एसेट को मुकम्मल तौर पर माइनस कर देते हैं। उसके बाद जो उसकी Depreciation और अक्यूमुलेटेड Depreciation का जो अकाउंट होता है वो उसको बिल्कुल इसी तरह एडजस्ट कर देते हैं। कैश जो आपको रिसीव होती है, कैश एंड बैंक अकाउंट आपका डेबिट हो जाता है और उसके बदले में जाहिर सी बात है आपने अपना जो एसेट है वो उसका इकोनॉमिक बेनिफिट मुकम्मल रिसीव कर लिया है। तो ऐसे केस में जाहिर सी बात है आप जो वो आप एसेट बेच रहे हैं तो उससे आपको या तो गेन होगा या तो लॉस होगा। यानी कि आपको अगर आपने उसकी यूज़फुल लाइफ से पहले उसको एसेट को बेच दिया है और उसको कम पैसों में बेचा है तो फिर तो वो लॉस में जाएगा। अगर आपने उसकी यूज़फुल लाइफ पूरी करके Depreciation पूरी चार्ज करके इकोनॉमिक बेनिफिट पूरा लेके उसके बाद उसको बेचा है तो फिर आपको गेन जो है वो यकीनी तौर पर उसमें होगा। तो ये प्रॉपर जितनी भी एंट्रीज हैं वो सारी accounting के अंदर रिकॉर्ड करके इसकी प्रॉपर disposal रिकॉर्ड की जाती है। स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं कि जो Fixed Asset disposal है, इसकी एंट्री, जो जर्नल एंट्री है वो आपके सामने मैंने दिखाई है। मैंने जो एसेट खरीदा था एक लाख रुपए का, मशीनरी मैंने खरीदी थी जो मैंने पीछे Depreciation के एग्जाम्पल के अंदर मैंने आपको टेबल में बताई थी, उसने अपनी पाँच साल की लाइफ पूरी कर ली है और उसकी अब जो इकोनॉमिक वैल्यू है, जो बुक वैल्यू थी, वो ज़ीरो हो चुकी थी। तो कंपनी ने डिसाइड किया कि उसको हम सेल आउट कर देते हैं, डिस्पोज कर देते हैं। तो जब उन्होंने डिस्पोज किया तो मार्केट में वही मशीन जो एक लाख रुपए की जो खरीदी गई थी वो पंद्रह हज़ार रुपए की सेल हुई। अब वो जो पंद्रह हज़ार रुपए की जो मशीन सेल हुई है, जाहिर सी बात है उसका हंड्रेड परसेंट जो इकोनॉमिक बेनिफिट था वो कंपनी ले चुकी थी पाँच साल के प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। तो अब क्या किया कि उसको एक एक साल के अंदर करके बीस बीस हज़ार रुपया करके उसका economic benefit profit and loss के अंदर ट्रांसफर किया गया। तो जब उसको सेल किया तो सबसे पहले हमने क्या काम किया कि पंद्रह हज़ार रुपया कैश और बैंक बैलेंस में डेबिट किया, कैश और बैंक रिसीट हुई हमें सेल ऑफ एसेट में। उसके बाद जो अक्यूमुलेटेड Depreciation, यानी कि हमने जो एसेट को Depreciation चार्ज की हुई थी, हम इकोनॉमिक बेनिफिट ट्रांसफर करते रहे थे प्रॉफिट एंड लॉस को, वो अब उसका अकाउंट हमने क्या किया, रिवर्स कर दिया एक लाख रुपए से, यानी कि उसका भी बैलेंस हमने जीरो कर दिया। फिर हमने क्या किया कि हमने क्रेडिट कर दिया मशीनरी अकाउंट, जिस वक्त हमने परचेज की थी मशीनरी वो हमने डेबिट की थी, अपने एसेट के अंदर हम शो कर रहे थे। अब वो एक लाख रुपए से हम मशीनरी अपनी क्रेडिट कर रहे हैं, यानी कि हम उसको रिमूव कर रहे हैं अपने Fixed Asset रजिस्टर से। तो लास्ट में अगर आप देखें तो हमारी क्रेडिट हो रही है आखिरी पंद्रह हजार रुपए की entry, that is gain on disposal of fixed asset, यानी कि हमने हंड्रेड परसेंट उसकी इकोनॉमिक वैल्यू जो थी वो हमने कंपनी में हासिल कर ली थी। अब ये पंद्रह हजार रुपए का खालिस जो है हमें गेन हो गया, यानी कि मुनाफा हो गया, प्रॉफिट हो गया हमें इसके ऊपर जो हमने एसेट को सेल किया था। तो इस तरह accounting जो है वो आपकी Fixed Asset की कंप्लीट चलती है, उसका एक पूरा साइकिल है जिसके थ्रू आप अपना जो है वो Fixed Asset चलते हैं कि सबसे पहले आप उसको कॉस्ट उसकी बियर करते हैं, उसको परचेज करते हैं, परचेज करने के बाद उसको Fixed Asset रजिस्टर के अंदर और Fixed Asset अकाउंट के अंदर उसको लेकर आते हैं। फिर उसके बाद उसको आप स्टेप वाइज उसको Depreciation के साथ चार्ज करके उसकी Depreciation एलोकेट करके इकोनॉमिक बेनिफिट ट्रांसफर करते हैं अनटिल उस वक्त तक जिस वक्त तक आप उसकी इकोनॉमिक वैल्यू उसकी ज़ीरो ना हो जाए या उसकी निग्लेजिबल ना हो जाए। और उसके बाद फिर कंपनीज क्या करती हैं, या तो उसको स्क्रैप कर देती हैं, स्क्रैप करके यानी कि वो किसी काम का नहीं होता, बेचने के काबिल नहीं होता, या फिर उसको डिस्पोज कर दिया जाता है और disposal की प्रॉपर एंट्री रिकॉर्ड की जाती है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये Fixed Asset का जो टॉपिक है वो पसंद आया होगा, काफ़ी डिटेल में डिस्कस हुआ, इजीली समझ आ गया होगा कि Fixed Asset जो है वो किस तरह करंट एसेट से जो है वो डिफरेंट है और इसकी इकोनॉमिक जो इंपॉर्टेंस है वो क्या है और कंपनी की जो वर्थ कैलकुलेट की जाती है कंपनी की, उसके अंदर ये Fixed Assets जो है वो कितने इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर करें अपनी कम्युनिटी के अंदर और आने वाली वीडियोस को देखना मत भूलिएगा। जहाँ रहें खुश रहें, मुस्कुराते रहें और देखते रहें AccountingPro. अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।